सब्सक्राइब तो गर्श dot-ซम आज कि हम इस य wonderfully बात करेंगे कल्टीवेशन और रोधे डिश्बीच आप प्रोश्ण मिल्ट प्रोश्य मिल्ट के बारे में तो इसंसका क्या है बोट खीक गल यम तो संपमुर जան अनकारी स्वीडियो में हम पॉर्शोमिल्च के बारे में Christmas करेंगे तो बॉटनी करने में बॉटनी करने में पैनी पैनीकम पैनीकम मिली एचियम पैनीकम मिली एचियम मिली A C M panicum Miliacium इसका bottom करने में और family की बात करें तो यह family है इसकी gramni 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 इसकी family है और उत्पत्ती स्थान की बात करें तो उत्पत्ती स्थान बाटसों का उत्पत्तिस्थान भारत माना जाता है उत्पत्तिस्थान भारत तो पोर्सों का उत्पत्तिस्थान भारत है इस पॉंट को याद करें और नेस्ट पॉंट है पोशन मूल पोशन मूल पोशन मूल की बात करें तो बहुत अधिक इसमें कि पोसक मोड पाए जाते हैं जो कि खाने के लिए बहुत द्यूपयोगी है तो इसमें प्रोटीन पाए जाती है 12.5 प्रतिसत और लाइसीन लाइसीन अमल पाए जाता है इसमें फ़ोटीन पॉएंटे शिक्स कौइन प्रतिसत कार्ववोगीट कि बातकरें तो इसमें कार्ववहेड़ित पाए जाती है 68.8% बसा की बात करें तो इसमें बसा की प्रितिशत मात्रा 1.2% बसा पाए जाती है तो इसके में हो गए पोर्शन मोल लें अब नेस्ट पॉंट की बात करते हैं जलवाईव की तो जलवाईव आपको बता दें कि जलवाईव इसकी लिए खरीब एवं रवी की जो जलवाई होती है इसके लिए उप्युक्त माने जाती है तो दोनों सीजन में इसके खेती ले सकते हैं खरीब और रवी की सीजन की जलवाईव है नेस्ट पॉंट की बात करें बहुमे तो इसके लिए हलकी दोमट चिकनी मिट्टी उप्युक्त मानी जाती है उप्युक्त मानी जाती है अब बात करते हैं नेस्ट पॉंट की कुछ इसके किसमें इसकी किसमों के बारे में तो इसकी किसमें है श्रीवन एमेस एमेस अर्टालिस बहत्तर एमेस अर्टालिस बहत्तर पी यू एक सो च्यानवे आदी ये किसमें है पॉर्सों मिल्च की बीज की बात करें तो बीज तो कितना बीज की आवसकता पढ़ती है बीज की बात करें तो 8 से 10 10 केजी प्रती हेक्टियर बीच की आवसक्ता पढ़ती है और उपज की बाद करें तो उपज उपज 10 से 12 कुंटल प्रती हेक्टियर उपज इसकी मिल जाती है तो यह थे पार्शो मिल्च की खेती के बारे में तो इसका बोटनिकल नेम हमने पढ़ा फैमली आदी यही पूछा जाता है आपको बता दें इसमें गुड़ो सूत्रों की संक्य अवर्ड तो टूएन बरावार 18 पाए जाते हैं तो वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और लाइक करें शेयर करें जैजवाद जैपिसान